व्हाट्सअप गाइस, आज मैं जिस मूवी को एक्सप्लेन करने वाली हूँ वो है Kama Sutra A Tale of Love. ये कहानी मीरा नाम की एक लड़की के ऊपर बेस करती है जिसकी खूबसूरती और अदाओं के लोग दीवाने थे और इसके चाहने वालों की लिस्ट में दो राज्य के राजा भी शामिल थे। और कहानी में दिखाया गया है कि जब किसी आम लड़की को राजा चाहने लगे तो ऐसा रिश्ता सिर्फ बर्बादी की तरफ ही लेकर जाता है। गाइस, अगर आपको मेरा एक्सप्लेनेशन पसंद आता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए।
जो स्त्री और पुरुष इस काम कला में निपुण होते हैं, वही इस काम क्रीड़ा का संपूर्ण सुख प्राप्त कर पाते हैं। काम कला से अनभिज्ञ स्त्री और पुरुष संतान को जन्म अवश्य दे सकते हैं, परंतु काम क्रीड़ा के इस सुख, इस आनंद को प्राप्त नहीं कर सकते।
मूवी की शुरुआत सोलहवीं सदी ईस्वी से होती है तारा और माया को दिखाते हुए, जो काफ़ी अच्छी दोस्त है। तारा एक राजकुमारी है जबकि माया एक दासी की बेटी है। और माया के लिए बहुत खुशकिस्मती की बात है कि वो दासी की बेटी होने के बावजूद उसके उसे तारा के साथ डांस सीखने का मौका मिलता है। मगर तारा के मुकाबले में माया के एक्सप्रेशन काफ़ी अच्छे होते हैं और ये देखकर तारा माया से जलने लगती है और ये दोनों बड़ी होकर रसा देवी की तरह बनना चाहती हैं। रसा देवी के सामने बड़े-बड़े राजा भी लट्टू की तरह घूमते थे। वो अपने टाइम की पद्मिनी थी। इसके काम कला के सामने बड़े-बड़े राजा भी पागल होते थे। और रसा देवी लड़कियों को Kama Sutra की शिक्षा देती थी और ये पढ़ाई एक तरीके से कंपलसरी थी, जिसमें दासियों को अपने राजा को हर तरह से खुश रखने की कला सिखाई जाती थी। और वो दासियाँ जिसे राजा अपने महल में रखता था और उनका काम होता था राजा को खुश रखना। बचपन से तारा का भाई विक्रम सिंह माया को पसंद करता था और वो उसे अपनी रानी बनाना चाहता था, मगर विक्रम सिंह डिसेबल था और माया उसे बिल्कुल भी पसंद नहीं करती थी। वो उसकी रानी तो क्या उसकी दासी भी बनना नहीं चाहती थी। अब देखते देखते वक्त गुजरता है और तारा माया जवान हो जाती है और एक दिन डांस करते वक्त राजा अपनी बेटी तारा के बजाय माया की तारीफ करता है। हालांकि दोनों बहुत खूबसूरत है, मगर माया के जिस्म में एक अलग ही नज़ाकत है और राजा माया को एक नया जोड़ा देता है और उसे माया बहुत खुश हो जाती है क्योंकि ज़िंदगी में उसे पहली बार नए कपड़े मिले थे, क्योंकि उसने सारी उम्र तारा के उतरन का ही पहने हुए थे। मगर बाद में तारा कहती है कि ये मेरे कपड़े हैं, वो भी पहने हुए, क्योंकि तारा माया से जलती थी क्योंकि वो एक दासी की बेटी होने के बावजूद हर लिहाज से तारा से बेहतर थी।
और तारा उसे जलाने के लिए कहती है कि ये कपड़े तो मेरी शादी में पहनना। तारा की शादी तय हो चुकी थी और उसकी शादी पड़ोसी के राजा राजा राज सिंह के साथ तय हुई थी। दरअसल तारा के पिता ने यह शादी किसी राजनीतिक पर्पज से तय किया था ताकि दोनों स्टेट की शांति बनी रहे और सब राजा राजनीतिक पर्पज से शादी में शामिल हुए थे। और राजा राज सिंह की नज़र तारा के बजाय माया पर पड़ जाती है और ये बात तारा को इतनी बुरी लगती है कि वो भरे महफिल पर माया की इंसल्ट करती है और उसके चेहरे पर थूक देती है। और माया को ये बात इतनी बुरी लगती है कि वो इस इंसल्ट का बदला लेने की तलाश में रहती है और उसे ऐसी चोट देना चाहती है जो उस, वो सारी ज़िंदगी ना भूल सके। और माया शादी वाले दिन इतनी अच्छे से तैयार होती है कि सब लोग की नज़र उसी पर होती है। हालांकि कपड़े भी तारा के थे मगर माया पर ये ज़्यादा अच्छे लग रहे थे। तारा का भाई विक्रम सिंह जो एक राजकुमार था, माया से शादी करना चाहता था और आज वो उसे इम्प्रेस करने की कोशिश करता है, मगर वो उसे भाव भी नहीं देती। माया को तारा से अपने इंसल्ट का बदला लेना था। माया ने बचपन से तारा के यूज़ किए हुए कपड़े ही पहने थे और हर चीज़ उसके यूज़ किए हुए इस्तेमाल करती थी, मगर उसे भी नई चीज़ें चाहिए थे। मगर आज माया तारा को एक ऐसा तोहफा देना चाहती थी जिसे उसने तारा से पहले यूज़ किया हो। माया शादी वाले पहली रात राजा राज सिंह के पास जाती है और उसके साथ इंटीमेट होती है। माया को राजा राज सिंह के साथ सोते हुए तारा का भाई विक्रम सिंह देख लेता और उसका दिल टूट जाता। उसे बहुत दुख होता है क्योंकि वह बचपन से माया को पसंद करता था। और अगले दिन जब तारा की विदाई हो रही थी तब माया तारा के पास जाती है और उसे के कानों में कहती है कि उसे ने पूरी ज़िंदगी उसके यूज़ की हुई चीज़ें इस्तेमाल की है, मगर अब वो अपनी पूरी ज़िंदगी एक ऐसी चीज़ का इस्तेमाल करेगी जिसे उसने उसे पहले यूज़ किया हो और तारा उसका इशारा समझ चुकी है। दूसरी तरफ ये जानते हुए कि माया राजा राज सिंह के साथ रिलेशन बना चुकी है, विक्रम सिंह फिर भी माया से शादी करना चाहता है। और विक्रम सिंह की माँ कहती है कि बहन एक राजकुमार से शादी कर रही है और भाई एक दासी से शादी करेगा, ये तो कभी नहीं हो सकता, ये हमारे लिए बहुत शर्मिंदगी की बात है। मगर विक्रम सिंह को किसी बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, इसलिए मजबूरन महारानी को माया से पूछना पड़ता है कि क्या वो उसके बेटे से शादी करेगी, मगर माया उससे शादी करने के लिए मना कर देती है। और ये बात से वो पागल हो जाता है और वो महारानी को ये बात बता देता है कि कल रात माया राजा राज सिंह के साथ सो चुकी है। और ये सब जानकर महारानी माया को राजमहल से निकाल देती है और विक्रम सिंह उसकी तरह घुंघरू फेंकता और कहता है कि इसे पहन लो ताकि दुनिया वालों को मालूम हो सके कि एक वैश्या जा रही है। अब माया के पास रहने के लिए कोई जगह नहीं होती है, वो किसी भी तरह किसी दूसरे राज्य में अपने रहने का इंतज़ाम कर लेती है और फिर वो राजा राज सिंह के राजमहल में चली जाती है, जहां एक घाट पर राजा राज सिंह की शाही मूर्तिकार जय कुमार की नज़र उस पर पड़ती है, जो बहुत वक्त से एक मूर्ति पर काम कर रहा था। उसने उसका बेस तो तैयार कर लिया था, मगर उसे कोई रसा देवी नहीं मिल रही थी।
मगर जब वो माया को देखता है तो वो खुद के बारे में बताता है और उसे अपने वर्क स्टेशन पर लेकर जाता है। जय कुमार माया की खूबसूरती को अपनी मूर्ति में डालना चाहता था, इसलिए उसे टच करता है, मगर माया को जय कुमार की इस तरह से उसे टच करना पसंद नहीं आता। मगर जय कुमार उसे समझाता है कि उसकी कोई गलत इरादा नहीं था, वो एक मूर्तिकार है और उसे अपने हाथों से ही काम करना पड़ता है और जब तक जय कुमार उससे टच नहीं करेगा तो वो उसकी बॉडी के शेप को कैसे समझ सकेगा। और जय कुमार माया को के लिए रहने के लिए रसा देवी के स्कूल में इंतज़ाम कर देता है और यहाँ रहकर वो रसा देवी से Kama Sutra का लेसन भी ले रही होती है। इधर जय कुमार के साथ माया की नज़दीकियाँ बढ़ने लगती है। माया ने अपनी ज़िंदगी में ऐसा अट्रैक्शन कभी नहीं महसूस किया था जैसा वो अभी महसूस कर रही थी। एक दिन माया कहती कि तुम भी सभी मर्दों जैसे हो, तो फिर जय कुमार माया को मर्दों के कपड़े पहना कर उसे एक वैश्यालय लेकर जाता है, ये दिखाने के लिए कि दूसरे मर्द कैसे होते। और वो ये देखती है कि वैश्यालय में दूसरे मर्द औरतों के साथ जानवरों की तरह बिहेव करते हैं और ये किसी चीज़ से ज़्यादा नहीं समझते। और वो वैश्यालय में राजा राज सिंह को भी आता हुआ देखती है। राजा राज सिंह को वैश्यालय में इसलिए आना पड़ा क्योंकि उसकी हरम की औरतों से मन भर चुका था और उसकी बीबी तारा भी उसे दूसरे दूर रहने लगी थी, क्योंकि शादी की पहली रात बिस्तर में उसने तारा के बजाय माया का नाम ले लिया था और इसलिए उनके बीच में कोई बॉन्डिंग नहीं बन सकी। माया वैशालय से आने के बाद जय कुमार को और भी ज़्यादा पसंद करने लगी थी क्योंकि वो दूसरों मर्दों के जैसा बिल्कुल भी नहीं था। अब ये दोनों इंटीमेट होते हैं और कुछ दिन में जय कुमार ने मूर्ति तो तैयार कर ली थी, मगर काम में उसका बिल्कुल भी मन नहीं लग रहा था। वो हमेशा माया के बारे में ही सोचता रहता था और उसे लगता था कि अगर वो माया से दूर रहेगा तभी वो अपने काम में ठीक तरीके से कर सकेगा। इसलिए वो एक दिन माया को खुद से दूर जाने के लिए कहता है और माया के लिए ये बहुत ही मुश्किल वक्त है कि क्यों क्योंकि वो आज जय कुमार से प्यार करने लगी थी और उसे लगता है कि जय ने कुमार ने उसे का फ़ायदा उठाया था और उसे और उसको धोखा दिया। माया फिर रसा देवी के पास आती है और रसा देवी कहती है कि जय कुमार एक अच्छा इंसान है, तुम्हें एक और मौका देना चाहिए। वो पूरी ज़िंदगी अकेले रहा है इसलिए वो ऐसा है और तुम देखना कि वो तुम्हें ढूंढते हुए जल्दी यहाँ पे आ जाएगा। जब जय कुमार मूर्ति तैयार कर चुका होता है तब उसे देखने के लिए राजा राज सिंह आता है और जब वो मूर्ति को देखता है तो वो पागल हो जाता है और उसे किसी भी हालत में वो लड़की चाहिए जिसे देखकर जय कुमार ने ये मूर्ति बनाई है। मगर जय कुमार कहता है कि वो लड़की यहाँ से जा चुकी है और अब ये यहाँ नहीं रहती है तो पता नहीं कहाँ चली गई। जय कुमार ये बात अच्छी से समझ चुका है कि राजा राज सिंह माया को अपने महल में रखना चाहता है, मगर जय कुमार तो माया को बहुत प्यार करता है और एक दिन वो जय कुमार माया को ढूंढते हुए रसा देवी के स्कूल में पहुंच जाता है जहां उसे माया मिलने से मना। एक दिन राजा राज सिंह माया को अपने राज्य में ढूंढने का ऐलान करवाता है और लोगों को पता चल जाता है। और जब ही माया को ढूंढ लिया जाता है। जब तारा को पता चलता है कि महल में एक नई दासी है जिसका नाम माया है तो वो समझ जाती है कि वो कौन है। जब तारा माया को देखती है तो वो गुस्से से पागल हो जाती है। तब महारानी उसे समझाती है कि वो रानी है और उसकी हैसियत उससे कहीं ज़्यादा है। ऐसी कई दासियाँ आई और गई। रसा देवी ने भी एक वक्त में उसके पति को अपना दीवाना बना रखा था। चाहे कितना भी रसा देवी आए, रानी हमेशा रानी। इधर राजा राज सिंह नशे और औरतों के चक्कर में इस कदर डूबा हुआ था कि उसे अपने राजपाट से कोई मतलब नहीं था। पड़ोस राज्य के राजा उसके राज्य पर हमला करना चाहते थे और उसे जीतना चाहते थे। और जब ये बात राजा को बताई जाती है तो राजा उससे पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं देता और राजा अपने वज़ीर से कहता है कि राजपाट पर ध्यान देना तुम्हारा काम है, मेरा नहीं। और फिर उस रात वो अपनी माया के साथ इंटीमेट होता है। वो पहले भी माया के साथ इंटीमेट हो चुका था, इसलिए वो उसके साथ काफ़ी अच्छा फील करता है। वो रात भी उसके लिए अच्छी गुजरती है। और फिर अगले दिन वो जय कुमार को फ्रेंडली कुश्ती के लिए इनवाइट करता है। कुश्ती का रिजल्ट तो पहले से ही तय था। जय कुमार को सिर्फ मार खाना और राजा राजा को वो मार या गिरा नहीं सकता। लेकिन कुश्ती में बिल्कुल उलट हो जाता है। जय कुमार राजा को गिरा देता है, हालांकि ये सब उसने जानबूझकर नहीं किया था। और फिर राजा राज सिंह उससे कहता है कि अगर ऐसी गलती दोबारा हुई तो तुम्हारे हाथ कटवा। फिर एक रात राजमहल में दावत का इंतज़ाम किया जाता है और उसी दावत में राजा राज सिंह जय कुमार को माया की मूर्ति बनाने का काम देता है। जय कुमार के पास एक अच्छा मौका था कि वो अपन बहुत दिनों बाद अपनी पद्मिनी से मिल सकता था और वो माया से प्यार करता था और वो उससे इस बात का बहुत दुख था कि उसने उसे छोड़ दिया। महल में रहते हुए माया और तारा भी पास आने लगती है और माया तारा से कहती कि वो उससे के पति को उसे दूर नहीं करना चाहती थी। उस रात जब तारा की शादी होने वाली थी तो उस दिन उसने गुस्से से तारा से बदला लेने के लिए उसके पति के साथ रात गुजारी थी और असल में वो शाही मूर्तिकार जय कुमार से प्यार करती है। वो अपनी सारी ज़िंदगी जय कुमार के साथ गुजारना चाहती है और राजा राज सिंह के महल में नहीं रहना चाहती है। अगले दिन राजा राज सिंह माया की मूर्ति बनाने के लिए जय कुमार को बुलाता है। तभी राजा राज सिंह सबके सामने माया के जिस्म को टच करने लगता है। ये चीज़ जय कुमार को बिल्कुल भी पसंद नहीं आती क्योंकि वो माया को प्यार करता है, इसलिए वो राज सिंह से रिक्वेस्ट करता है कि वो माया के साथ उसे कुछ देर के लिए अकेला छोड़ दे और इसे मूर्ति बनाने में कोई डिस्टर्बेंस नहीं चाहिए। राजा जय कुमार के साथ माया को अकेला तो छोड़ देता है, मगर उसे ऐसा लगता है कि इन दोनों के बीच में ज़रूर कुछ चल रहा है, क्योंकि उससे पहले भी इसने माया की मूर्ति बनाई हुई थी। हो सकता है इन दोनों में प्यार हो गया। और उसके बाद जब जय कुमार माया से अकेले में मिलने जाता है तो वो उससे अपनी नाराज़गी दिखाती है। वो एक दूसरे से प्यार करते हैं और वो एक दूसरे के बिना नहीं रह सकते, इसलिए वो लोग राजा के महल से अक्सर मिलने लगते हैं और वो वहाँ बहुत ही खतरा मोल के वहाँ से उससे मिलने के लिए चुप चुप के आया करता था। वो उससे शादी करना चाहता था, मगर अभी ये बिल्कुल भी मुमकिन नहीं था। अगर वो ये बात राजा को बताएगा तो राजा उसे मरवा देगा।
इधर तारा
भी काफ़ी ज़्यादा डिप्रेस थी क्योंकि उसे के पति से उसे प्यार नहीं मिल रहा था और दूसरी दूसरी औरतों के पीछे रहता था। फिर एक दिन तारा बीमार होने का नाटक करती है ताकि डॉक्टर तो उसे टच कर सके, ताकि वो उसे अपने मन को शांति मिल सके। एक दिन राजा राज सिंह की माँ उसे बताती कि पड़ोसी राजा शाह तारा के भाई विक्रम सिंह के साथ अपनी नज़दीकियाँ बढ़ा रहे हैं, मगर राजा राज सिंह इस बात पर ज़्यादा ध्यान नहीं देता और कहता है कि वो लोग कमज़ोर हैं, हमारे बराबरी। एक दिन राजा राज सिंह विक्रम सिंह को अपने दरबार में बुलाता और उसकी बहुत बेइज्जती करता, उसकी डिसेबिलिटी का मजाक बनाता, उसे राजा राज सिंह को बहुत ही हल्के में ले लिया था। मगर वो विक्रम सिंह को नहीं जानता। विक्रम सिंह अपनी बेइज्जती बर्दाश्त करके चला तो जाता है, मगर वो उससे बदला लेने के लिए अपने साथ सेना लेकर ज़रूर लौटेगा उसकी राज पर हमला करने के लिए।
वहाँ राजा के महल।
महल में माया राजा के साथ कुछ भी करने से से मना कर देती है। वो कहती है कि वो उसकी दासी नहीं है, उसे हुक्म उसके पर नहीं चलने वाला। दरअसल राजा राज सिंह माया को पसंद करता था और पहली बार उसे किसी औरत से रिजेक्शन मिला था। वो समझ जाता है कि माया जय कुमार के बीच में ज़रूर कुछ चल रहा है, इसलिए वो एक बार फिर कुछ जय कुमार को कुश्ती के लिए इनवाइट करता है। इस बार कुश्ती में हाथों से नहीं बल्कि जंजीरों और नुकीली चीज़ से होने वाली थी। राजा अफीम के नशे में था, इसलिए वो जय कुमार पर जानलेवा हमला कर देता है और जय कुमार समझ जाता है कि ये कोई आम फाइट नहीं है, बल्कि ये आज तो आर पार की लड़ाई है। वो भी चाहता है कि वो राज सिंह को मार दे क्योंकि वो उसकी वजह से अपने प्यार से दूर हो गया और ये फाइट काफ़ी ज़्यादा खतरनाक हो जाती है और जय कुमार राज सिंह पर भारी पड़ने लगता है और जिसकी वजह से राजा वो राज सिंह को मारने ही वाला होता है, तभी उसके सिपाही आकर उसे पकड़ लेते हैं। और अगले दिन राजा राज सिंह जय कुमार को माया के साथ महल में देख लेता और गुस्से से लाल पीला हो जाता, उसे जेल में डलवा देता है। माया भागते हुए तारा के पास जाती है ताकि वो उसकी मदद ले सके। तारा वो जो जय कुमार को छोड़कर गई थी, मगर जब वो वहाँ पर उठती है तो देखती है कि तारा मेंटली इतनी बीमार है कि उसने अपने हाथ की नस काट ली और, और वो मरना चाहती है और माया उसे बचा लेती है और कहती है कि वो उसे Kama Sutra की लेसन देगी और उसके बदले में उसे जय कुमार को छुड़वाना होगा। राजा राज सिंह माया के प्यार में इस कदर पागल हो चुका था कि वह उसके रिजेक्शन को बर्दाश्त नहीं कर पाता, इसलिए वो हर वक्त अफीम के नशे में रहता। और फिर तारा उससे रोमांस करने की कोशिश करती है, मगर वो उस नशे की हालत में होता है तो तारा उसकी बेइज्जती करके वहाँ से चली जाती है और कहती है कि उसे उसने कभी प्यार नहीं किया क्योंकि वो एक जानवर है। एक दिन माया जय कुमार से मिलने जाती है जो पत्थरों के बीच में बंधा होता है, जहाँ वो जय कुमार से मिलती है और उससे और उसके प्यार के लिए वो अपने हेयर को पत्थरों से रगड़ कर काट लेती है। और फिर वह ऐसी हालत में राजा राज सिंह के पास जाती है और कहती है कि वो उसे हर खुशी देगी, बदले में वो जय कुमार को छोड़ दे। मगर अब राजा राज सिंह के लिए बात सिर्फ जिस्म की नहीं बल्कि रह गई थी। वो माया से प्यार करने लगा था और वो अपने लिए भी प्यार वैसा ही प्यार माया के लिए चाहता था जैसा वो जय कुमार से करती थी, मगर ये तो इम्पॉसिबल था। जो प्यार माया जय कुमार के लिए करती थी वो किसी और के लिए तो नहीं कर सकती थी। इसलिए राजा राज सिंह जय कुमार को हाथी से मरवाने का हुक्म देता है और यही और यहाँ सब लोग जय कुमार के राज्य के देखने के लिए जमा हो जाते और फिर सबके सामने जय कुमार को हाथियों के पैरों से कुचल कर मरवा दिया जाता है। माया भी ये सब देख रही होती है। इसके बाद अफीम के नशे में रहता है वो और पड़ोसी राजा राज सिंह को तोहफे में उसके वज़ीर का सर भेजता है। तारा का भाई राजा राज सिंह शाह के साथ मिलकर राजा राज सिंह पर हमला कर देता और राजा राज सिंह के अकेले में बिना किसी प्रोटेक्ट के घुस जाता है। और इसका मतलब तो ये होता है कि राजा राज सिंह की वो रहमो करम पर जी रहा है, शाह के कब्ज़े में वो आ चुका है और अब राजा राज सिंह इनके रहमो करम पर रहेगा। माया भी महल छोड़कर जा चुकी होती है। अब वो इस इसे या किसी भी महल के आसपास भी नहीं भटकती, क्योंकि राजा राजमहल ने उसे उसका प्यार, उसकी ज़िंदगी दोनों छीन ली। और इसी के साथ ये मूवी यहीं पर एंड हो जाता है। Thank you for the watching.